JTC Holidays प्रस्तुत करता है Kochi virtual tour. Lulu shopping mall, जो भारत के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल में से एक है, खुशियों की दुनिया के लिए एक निमंत्रण है। केरल कथकली केंद्र की स्थापना 1990 में हुई थी और इसका उद्देश्य केरल के पारंपरिक कला रूप को लोकप्रिय बनाना, नई प्रतिभाओं की खोज करना और मौजूदा कलाकारों को कठोर अनुशासन और समर्पण के साथ प्रशिक्षित करना है। यह आकर्षक समुद्र तट चेराई के उपनगरों में बड़े करीने से बसा हुआ है, जो अपनी शांति और स्वच्छ वातावरण के कारण सबसे अधिक देखे जाने वाले समुद्र तटों में से एक है। यह कोची के सबसे बड़े मनोरंजन पार्कों में से एक है, जिसमें पानी की सवारी, भूमि की सवारी, 3D सवारी और आगंतुकों के मनोरंजन के लिए कई अन्य मज़ेदार सवारी हैं। मरीन ड्राइव कई कोचीन पर्यटन स्थलों में से एक विलक्षण गंतव्य है जिस पर केरल गर्व करता है। जूइश सिनेगॉग, जिसे परदेसी सिनेगॉग के रूप में भी जाना जाता है, राष्ट्रमंडल राष्ट्रों में सबसे पुराना सक्रिय सिनेगॉग है, जो इसे कोची पर्यटन स्थलों में से एक आकर्षण का केंद्र बनाता है। ईसाइयों के लिए एक बहुत लोकप्रिय पवित्र स्थान होने के अलावा, सेंट फ्रांसिस चर्च, एर्नाकुलम उच्च ऐतिहासिक प्रासंगिकता रखता है, क्योंकि यह वह स्थान है जहां प्रसिद्ध खोजकर्ता वास्को डी गामा को दफनाया गया था। सांता क्रूज बेसिलिका को केरल के आठ बेसिलिकाओं में से एक माना जाता है। बोलगट्टी पैलेस चार महलनुमा कमरों वाली यह अनोखी हवेली 1744 में डचों द्वारा बनाई गई थी और हॉलैंड के बाहर अपनी तरह की एक है। भारत के सबसे बड़े कृत्रिम द्वीप का नाम भारत के वायसराय लॉर्ड विलिंगडन के नाम पर रखा गया है। यह दक्षिण में सबसे अधिक देखा जाने वाला और अत्यधिक पूजनीय हिंदू मंदिर है। यह संग्रहालय भारत में पुर्तगालियों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करने के लिए कोची के स्वर्गीय बिशप डॉक्टर जोसेफ कुर्थरा द्वारा स्थापित किया गया था। 1912 में निर्मित कोची में यह लोकप्रिय मंदिर भगवान मुरुगन को समर्पित है, जिसे दक्षिण पजानी भी कहा जाता है। मलयाटूर कोची के सभी पर्यटन स्थलों के बीच एक विशेष प्रासंगिकता रखता है क्योंकि यह भूमि, नदी और पहाड़ के लिए एक मिलन स्थल है। अंधकारनाझी बीच मलयालम फिल्मों की लगातार शूटिंग के लिए एक साइट है, इस प्रकार स्थानीय लोगों का अधिक ध्यान आकर्षित करता है।
चीनी मछली पकड़ने के जाल, जिसे चीना वाला के नाम से भी जाना जाता है, कोची में अक्सर देखा जाता है। ये एक विशेष स्थान पर स्थिर लिफ्ट नेट होते हैं। केरल प्रकृति की देन है और देश के इस हिस्से में बड़ी संख्या में पाया जाने वाला शानदार जानवर हाथी है। केरल के सबसे पुराने कला और इतिहास संग्रहालय में से एक परोपकारी और उद्यमी श्री माधवन नायर द्वारा स्थापित किया गया है। सबसे बड़ा पुरातात्विक संग्रहालय जो कोची में पर्यटन स्थलों की सूची में शामिल है, पारंपरिक केरल शैली में भव्य अग्रभाग के साथ निर्मित कोचीन के महाराजा का निवास हुआ करता था। संग्रहालय लोक कला, जनजातीय कला, पारंपरिक कला, नृविज्ञान, वास्तुकला, इतिहास, संस्कृति और दक्षिण भारत की विरासत को समर्पित है। कोची के केंद्र में स्थित यह पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील क्षेत्र 2.74 हेक्टेयर भूमि के बीच फैला हुआ है। इसकी एक उथली ज्वारीय झील है जो एक नहर के माध्यम से कोची से जुड़ी है। वीरनपुझा कोची में घूमने के स्थानों में से एक है, जो वेम्बनाड झील के उत्तरी विस्तार में स्थित है। एर्नाकुलम के केंद्र में स्थित इस प्राचीन शिव मंदिर को एर्नाकुलथप्पन मंदिर के रूप में भी जाना जाता है। अथरापल्ली फॉल्स पश्चिमी घाट के अनामुडी पहाड़ों से निकलने वाले झागदार पानी का एक आकर्षक झरना है। कोचीन के कई समुद्र तटों में से पर्यटकों के बीच लोकप्रिय पर्यटन स्थल वीरनपुझा समुद्र तट है, जो अपनी विशिष्ट सुनहरी रेत और एक्वामरीन पानी के कारण है। यह एक छोटा सा झरना है जो मानसून के दौरान देखने लायक होता है क्योंकि यह झरना अपनी महिमा में होता है और ऊपर से सफ़ेद रंग का झरना बहता है। 1503 में पुर्तगालियों द्वारा निर्मित पल्लीपुरम किला आज कोची में एक बहुत ही लोकप्रिय पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो गया है। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact 968 789 5000 या 922 7600 890।